अलो प्रेंट्स मेरा नाम है शरवरी और मेरे चानल में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे फ्रेंच फाइस लेकिन आलू के नहीं कच्चे के लेके इसके लिए मैंने लिए हैं यह दो कच्चे के ले यह बगर का आटा बगर याने की समग या वरई भी जिसे बोलते हैं उ यह दोनों में से आए आप कोई भी यूज कर सकते हो जो आप उरत में खाते हो तो हमें पहले यह केले पाटने होंगे इसके छिल्कियां में पूरे निकाल देने हैं तो हम उसके रमबे टुपडे करेंगे इसी तरह से दूसरे केले के भी टुपडे करेंगे अब मैंने इसके लंबे टुपडे कर दिये हैं तो मैं इसपे डालूंगी नमग आपको जो नमग चाहिए कैब मे रेसिप िर बंक का झाइब और झा भूलारी का फेर खाले महात्वाड फेल क्राइब भूलार जुड़ाग इस मे दूदिन दर्षा भूलते हैं। अगर आपके पास इन में से कोई आटा नहीं है तो आप साबुदानी आटा भी यूज कर सकते हो यह मीक्स हो चुका है मैं तेल गरम करने के लिए रखती हूँ मेडियम फ्लेम रखा है मैंने जैसे ही तेल गरम होगा हम यह तलेंगे तेल गरम होना चाहिए तेल अब हलका गरम हो चुका है तो हम इस पर फ्राइस तलेंगे पोड़े थोड़े डालें हमें तो हमें इसको प्लेम पे ही चलाना है ताकि एकडम क्रिस्क हो जाए और आप तो हमें आप यह श्रिंक हो चुके हैं थोड़े से तल्ट तो मैंने चोटे से बोल में एक चमच निंगु का रस और थोड़ा सा पानी लिया है तो हमें यह इस पर छिड़कना है यह करने से और भी क्रिस्क हो जाएंगे देखिए मैंने कितना पानी लिया है थोड़ा सा पानी लिया है जब किसी आवाज में रुज जाती है हमें इसको तजना है यह जब में इसकी बहुत प्रिस्क हो जाते हैं इसका टेस्ट भी अच्छा आए उसके अब इसके आवास कम हो रही है और हम इसको निकाल देगे तो इसके आवास रुख गई है देखो यह तल भी चुका है तो हम इसको निकाल देंगे और बाकी के सारे भी ऐसेए प्रकर से तलेंगे तो यह तैयार है अमारे बाकी के सारे भी फ्राइज को निकाल देते हैं गैस बन कर देती हूँ एव सकता अलाग करना फभा मिस को झालंगे हैं रिंगे रिंगर आपकाी तेर सत्सुमम् जापने स理ना अलागी थेकी मिर्सक आपके उत्पित हैं वड़का क्या को रमीन ने मिल경 हैज तो जाजैसे आपके लि sensitive póनous बें उत्प में लίुग ग्ड़वा हैं अगर आपको पसंद है तो आप इसमें मिर्स पाउडर डालिए यह तो इसे भी खा सकते हो आप इसे भी टेस्टी लगता है तो मैं थोड़ा सा मिर्स पाउडर डाल गई हूँ इसको मिक्स करें हूँ यह मीक्स हो गया अब हम इसको राइंज करेंगे चोटे-चोटे बॉल में चोटे-चोटे बॉल में चोटे से ग्लास लिए हमें इसमें राइंज कर सकते हैं अगर आपको पसन है तो आप इस पर चिली प्लेट्स में डाल सकते हो अगर आपको पसन हो तो अगर आपको यह पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अपने कमेंट्स मुझे ज़रूर कीजिए थैंक्यू